Hello learners, welcome back to Bhagyoday Academy. मैं हूं नवनीत सिंह चाहर और हम आगे अपना टॉपिक कंटिन्यू करेंगे modes of heat transfer. तो modes of heat transfer आपके कितने हैं? तीन तरह के हैं। सबसे पहला है conduction, फिर है convection और लास्ट है radiation. In modes of heat transfer को हम लोग क्या बोल सकते हैं? आप लोग बोल सकते हैं types of heat transfer process. तो तीन तरह की प्रोसेस है हीट ट्रांसफर करने की, एक है conduction, दूसरी convection और तीसरी radiation. चलिए देखते हैं कि ये conduction, convection और radiation का मतलब क्या है। ठीक है, सबसे पहले हम लोग देखते हैं किसको, conduction को। लिख लेते हैं conduction. मान लेते हैं कि आपके पास दो प्लेट्स हैं, ठीक है, ये रही आपके पास दो प्लेट्स, और ये जो दो प्लेट्स हैं, एक हो गई प्लेट वन, ये हो गई प्लेट टू। अब ये जो प्लेट वन है उसका टेम्परेचर टी वन है, प्लेट टू का टेम्परेचर टी टू है, और इन दोनों को हमने सेपरेट कर दिया है किसी एक मीडियम से। ठीक है, ये आपका मीडियम है, ठीक है, और ये मीडियम कैसा है आपका, स्टेशनरी मीडियम है। ठीक है, मीडियम कैसा है आपका, स्टेशनरी मीडियम। मीडियम क्या है? कुछ नहीं है, जो दो प्लेट्स को सेपरेट कर रही है चीज, उसी को हमने मीडियम बोला है। और स्टेशनरी का मतलब क्या है? रुका हुआ। ठीक है, वो वहीं पे जमा हुआ है, अपनी जगह पे रुका हुआ है। मतलब कि अगर हम इस स्टार्टिंग के कुछ ये पार्टिकल्स ले लें, ठीक है, मीडियम है मतलब ये पार्टिकल्स हैं ए, बी, सी और डी, ये पार्टिकल्स उन्हीं की जगह पे बने रहेंगे, हमें इनका मूवमेंट होते हुए नहीं दिखेगा मैक्रोस्कोपिकली। क्लियर है? तो अगर हम लोग इसके हिसाब से देखें conduction की डेफिनेशन क्या है, तो conduction को हम लोग कह सकते हैं इट रिफर्स, ठीक है, conduction को हम कहेंगे it refers to the heat transfer, to the heat transfer process और heat transfer when the medium, when the medium is stationary, when the medium is stationary. अब मेरा आपसे ये क्वेश्चन है कि conduction जो है वो सिर्फ सॉलिड में होता है, लिक्विड में होता है या गैस में हो सकता है? भाई हमने यहाँ पे क्या कहा कि आपके जो दो प्लेट्स हैं वन एंड टू, उनको सेपरेट जो चीज़ कर रही है वही मीडियम है। हमने ऐसा तो नहीं कहा यहाँ पे कि भैया दो प्लेट्स को सॉलिड सेपरेट कर रहा है या लिक्विड कर रही है या गैस कर रही है, हमने मीडियम लाया लिखा है, तो एक जनरल टर्म है। तो ये मीडियम जो है आपका, ठीक है, ये जो आपका मीडियम है ये कुछ भी हो सकता है, सॉलिड भी हो सकता है, लिक्विड भी हो सकता है या फिर गैस भी हो सकती है। ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ, हमें यहाँ से क्या पता चला कि conduction प्रोसेस जो है वो आपकी सॉलिड में भी हो सकती है, लिक्विड में भी हो सकती है और गैस में भी हो सकती है। ऐसा नहीं है कि conduction सिर्फ सॉलिड तक ही है, लिक्विड और गैस में नहीं हो सकती, ये किसी भी फेज में हो सकती है। बस शर्त क्या है कि मीडियम जो है, मतलब कि सॉलिड हो या लिक्विड हो या गैस हो, वो उसका मूवमेंट नहीं होना चाहिए, वो स्टेशनरी ही रहनी चाहिए। ठीक है, इसको देखते हैं हम लोग एक एग्जाम्पल से। मान लेते हैं कि यहाँ पे आपके पास एक बार्न है, ठीक है, ये है आपका बार्न, क्लियर है, और ये है आपका बार्न में आग लगी हुई, ठीक है, ये है आपकी फायर, क्लियर है, और ये है आपका वेल, ये हो गया वेल। अब सीधी सी बात है, आप ही का बार्न है या मान लेते हैं घर है, तो घर में अगर आग लगेगी तो भैया क्या करोगे, और आग लगाओगे कि बुझाओगे? तो बुझाएंगे, सीधी सी बात है, कोई कॉमन आदमी होगा वो तो बुझाएगा ही। तो बुझाने के लिए सबसे पहले क्या आता है आदमी के माइंड में थॉट कि भैया पानी पड़ा है बगल में, पानी डालो आग के ऊपर। तो आपके भी पास एक वेल था और आपके पास काफ़ी सारे लोग थे परिवार में। मान लेते हैं हम लोग कौन सा केस देख रहे हैं, ये वाला केस टू, ठीक है, हम लोग सेकंड केस को देख रहे हैं। आपके परिवार में बहुत सारे लोग हैं, सभी लोग आग बुझाएंगे, अकेले तो कोई नहीं बुझाएगा। मान लेते हैं कितने आदमी हैं, A B C D E F and G, तो काफ़ी सारे आदमी खड़े हुए हैं। तो अब क्या करा, एक आदमी जो ए है, ए गया सबसे पहले कुएं के पास, उसने क्या किया, बाल्टी डाली कुएं में और पानी भर लिया। अब उसने क्या किया, यही बाल्टी को बी को दे दिया, ठीक है। वो कहाँ पे खड़ा है अभी भी, कुएं के पास ही खड़ा है, उसने अपनी जगह नहीं छोड़ी, उसने सिर्फ बाल्टी को उठा के बी को दे दिया। बी ने भी क्या किया, वहीं पर खड़ा रहा और सी को बाल्टी दे दी। सी ने क्या किया, डी को दे दी। देख सकते हैं कि बाल्टी अब कहाँ है, ये डी के पास है, क्लियर है। तो यहाँ पे हमने क्या हुआ कि डी के पास बाल्टी है और यही जो बाल्टी है वही आपका क्या है, हीट है, ठीक है, यही हीट है और ये जो लोग खड़े हैं यही आपका मीडियम है, क्लियर है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि डी के पास जैसी ही बाल्टी आई उसने ई को दिया, ई ने एफ को, एफ जी, और फाइनली जी ने डाला है पानी कहाँ पे, आपके आग के ऊपर, ठीक है। तो इस तरह से कुछ आपने कन्वे किया है आपके हीट को एक जगह से दूसरी जगह तक बिना किसी मूवमेंट के। सारे आदमी अपनी जगह पे ही खड़े हुए। अब सारे आदमी अपनी जगह पे खड़े मतलब स्टेशनरी है, और स्टेशनरी मीडियम में, मीडियम मतलब आदमी अगर स्टेशनरी मीडियम में एनर्जी का ट्रांसफर हो रहा है तो उसे हम क्या कहते हैं, conduction. तो इसीलिए ये प्रोसेस क्या हो गई, आपकी conduction प्रोसेस हो गई। क्लियर है। चलते हैं आगे नेक्स्ट पे। नेक्स्ट मोड कौन सा है, convection. देखते हैं convection क्या है। ये आ गया, मान लेते हैं convection, ठीक है। अब convection के लिए हम लोग एज्यूम करते हैं कि हमारे पास एक प्लेट है, ठीक है, हमारे पास क्या है, एक सॉलिड प्लेट है।
सॉलिड प्लेट, और इसका टेम्परेचर है आपका कितना, टी एस, ठीक है, इसका टेम्परेचर कितना है, टी एस है, और इसके ऊपर से एक फ्लूइड जो है वो फ्लो कर रहा है, ठीक है, यहाँ पे आपका फ्लूइड जो है वो फ्लो कर रहा है, ये रहा आपका, मान लेते हैं फ्लूइड, ठीक है। फ्लूइड का मतलब क्या है, कुछ भी हो सकता है, आपका गैस भी हो सकती है, आपका लिक्विड भी आ, हो सकता है, क्लियर है। और इस फ्लूइड का टेम्परेचर है टी इन्फिनिटी, क्लियर। अब हम मान रहे हैं कि हमारा टी एस जो है is greater than T infinity है। अगेन मैं आपसे पूछता हूं, हीट ट्रांसफर कहाँ हो रहा है, फ्लूइड से प्लेट में या प्लेट से फ्लूइड में? बिल्कुल सही, आपका हीट ट्रांसफर प्लेट से फ्लूइड की तरफ हो रहा होगा, वही क्लॉसियस स्टेटमेंट सेकंड लॉ का। अगर हम लोग अब इसको देखें, ठीक है, स्टेटमेंट में लिख लेते हैं, ठीक है, यहाँ पे हमने क्या चीज़ें देखी कि आपके पास एक स्टेशनरी प्लेट थी और एक मूविंग फ्लूइड था और दोनों का टेम्परेचर डिफरेंस था और हीट ट्रांसफर शुरू हो गया था। इसी को अगर हम लोग स्टेटमेंट में लिखें तो क्या लिख सकते हैं, it refers, it refers to the heat transfer, to the heat transfer between a surface, between a surface and a moving fluid, and a moving fluid, ठीक है। और ये ध्यान रखिएगा यहाँ पे बल्क मोशन होना चाहिए फ्लूइड का, मतलब फ्लूइड के पार्टिकल्स एक जगह से दूसरी जगह जाएंगे। जैसे यहाँ पे एक पार्टिकल होगा वो मूव करके फिर आगे दूसरी जगह जाएगा, ठीक है। और हमारा हीट ट्रांसफर हो रहा है किसके बीच में, फ्लूइड और सॉलिड के बीच में, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या नाम दिया है इस हीट ट्रांसफर प्रोसेस का, convection हीट ट्रांसफर। इसी को देख लेते हैं हम दोबारा से अपने उसी फिगर में। अब यहाँ पे अगेन वही क्या हुआ था, आपके घर में आग लग गई, एक कुआं था, लेकिन आपके सारे परिवार के सदस्य जो B C D E F G थे वो सब कहाँ गए, छुट्टी मनाने के लिए बाहर चले गए, आप अकेले ही घर में थे, ठीक है। अब अकेले ही घर में हैं तो क्या करेंगे भाई, आग तो बुझानी पड़ेगी, ऐसा थोड़ी ना है कि घर को जल जाने देंगे। तो आग बुझाने के लिए आपने क्या किया, खुद ही बाल्टी उठाई, गए कुएं में और दौड़ के सीधे गए आग को बुझाने के लिए। अब क्या किया, आपका यहाँ पे जो आप है वही है मीडियम, है कि नहीं, यही है मीडियम जो दो हमारी प्लेट्स को सेपरेट कर रहा है वही मीडियम है। और आपका मूवमेंट हो रहा है आपका वेल से लेकर बांध तक या घर तक। तो देख सकते हैं कि यहाँ पे मूवमेंट हो रहा है मीडियम का, और जब भी मूवमेंट होता है मीडियम का तो आप क्या बोलते हैं उस हीट ट्रांसफर को, convection हीट ट्रांसफर। क्लियर है। नेक्स्ट आपका कौन सा आया, third mode of heat transfer which is radiation, ठीक है। तो radiation को अगर हम लोग देखें, ठीक है, radiation heat transfer, radiation heat transfer, ठीक है। अभी हमने convection देख लिया, conduction उससे पहले देख लिया, अब देखेंगे radiation heat transfer. मान लेते हैं यहाँ पे एक आपके पास एक एनवलप है जिस जो कि वैक्यूम में है, ठीक है। यहाँ पे कोई भी आपके चीज़ नहीं है, ना एयर है, ना लिक्विड है, ना गैस सॉलिड है, लेकिन आपके पास दो प्लेट्स हैं, ठीक है। ये है प्लेट वन और ये है मान लेते हैं प्लेट टू। और प्लेट वन का टेम्परेचर टी वन था और प्लेट टू का टेम्परेचर टी टू था, और T one is greater than T two है, ठीक है। अब क्या होगा, किसी भी सरफेस का टेम्परेचर या बॉडी का टेम्परेचर अगर ज़ीरो केल्विन से ऊपर है तो वो आपके जो है रेस को एमिट करता है, ठीक है। किसको कर रहा है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं ये, ठीक है। तो इसने क्या किया, एनर्जी को एमिट कर रहा है। अब ये कुछ एनर्जी टू पे जाएगी, टू की कुछ वन पे आएगी, तो इस तरह से इनमें एनर्जी का ट्रांसफर चल रहा है। इस तरह के हीट ट्रांसफर को जिसमें मीडियम नहीं है, देख सकते हैं क्या है, वैक्यूम है। यहाँ पे मीडियम होता तो कुछ सॉलिड होता है, लिक्विड होता है या गैस होती है। यहाँ पे बिना मीडियम के भी एनर्जी का ट्रांसफर हो गया। इस तरह की प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, radiation heat transfer. सबसे बेस्ट एग्जांपल क्या है radiation का, आपका जो सन से रेज आ रही है, हीट आ रही है अर्थ पे, वो आपका radiation के थ्रू आ रही है, क्योंकि आपके जो यूनिवर्स है बीच में वहाँ पे तो वैक्यूम है, तो इसीलिए किसके थ्रू आ रही है, हमें radiation के थ्रू हीट मिल रही है। तो इसको हम कह सकते हैं कि it can occur, it can occur with और विदाउट, विद और without a medium, with और विदाउट अ मीडियम, ठीक है। और इसमें हम लोग लिख सकते हैं एनर्जी, जो कि एनर्जी का ट्रांसफर हो रहा है, एनर्जी इज रेडिएटेड और ट्रांसमिटेड, एनर्जी इज रेडिएटेड और transmitted in the form of, in the form of electromagnetic waves, ठीक है। तो ये हो गए आपके तीनों modes of heat transfer. Again इसको हम देखते हैं फिगर में क्या है। अब यहीं पे अगेन आपकी क्या हो गई थी, आग लग गई थी। अब आप इतने फिट नहीं थे कि दौड़ दौड़ के, या इतना टाइम भी नहीं था आपके पास कि दौड़ दौड़ के आग बुझाएं भैया, तब तक तो पूरा जलकर खाक हो जाता आपका घर। तो आपने क्या किया, एक पाइप लिया, डायरेक्ट कुएँ में डाला और पाइप की मदद से डायरेक्ट ही पानी को भेज दिया कहाँ पे, आग के ऊपर, ठीक है। अब हम ये वन वाला चीज़ देख रहे हैं, तो इसमें आप देख सकते हो कि बीच में आपके घर के परिवार के सदस्य थे या नहीं थे, या आपके पास बाल्टी या थी या नहीं थी, कुछ भी नहीं था, लेकिन आपके पास तब भी क्या था, पानी से आपने आग बुझा दी। इसी तरह के मीडियम है या नहीं है, तब भी एनर्जी का अगर ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो उसको ही हम लोग क्या बोलते हैं, radiation heat transfer बोलते हैं।
ठीक है, तो ये थे आपके बेसिक तीन modes of heat transfer. अगर इनको हम लोग एक एग्जाम्पल आपको देता हूँ, कोशिश करिए कि आप भी बताने का कि किसमें क्या हो रहा है। इसी तरह का एक एग्जाम्पल हम लोग देखेंगे और समझने के लिए, ताकि यहीं पे ये क्लियर हो जाए। क्लियर है? मान लेते हैं कि यहाँ पे एक टीचर है, ठीक है, क्या है, टीचर है जिसके पास एक बुक है और यहाँ पे काफ़ी सारे स्टूडेंट्स बैठे हुए हैं, ठीक है, बीच में ये स्टूडेंट्स कुछ बैठे हुए हैं और ये लास्ट स्टूडेंट्स है एल, ठीक है, लास्ट स्टूडेंट है एल, उसको हमें बुक ट्रांसफ़र करनी है। अब क्या कर रहा है कि टीचर ने सबसे पहले ये बुक जो है वो फर्स्ट स्टूडेंट को दी, फर्स्ट ने सेकंड को दी, सेकंड ने थर्ड को, थर्ड ने फोर्थ को और फोर्थ ने लास्ट स्टूडेंट को बुक पास की। तो मतलब बुक कहाँ गई है, पहले टीचर से फर्स्ट बेंच पे, फर्स्ट से सेकंड पे, सेकंड से थर्ड, ऐसे करते करते फाइनल बेंच वाले लड़के को बुक पहुँची। इसका मतलब क्या हो रहा है, जैसे हमने आग बुझाई थी, ए से बी, बी से सी, सी से डी, है कि नहीं, वैसा ही कुछ काम हो रहा है। हर एक पार्टिकल को आपकी बुक मिली है और हर एक पार्टिकल उसी की जगह पे बैठा रहा है, हिला भी नहीं है। इस तरह के आपके मोड ऑफ हीट ट्रांसफर को हम क्या बोलेंगे, conduction. क्या बोल सकते हैं हम लोग, conduction बोल सकते हैं। वैसा ही दूसरा केस देखते हैं। मान लेते हैं कि यही अगेन टीचर था, इसके पास वही बुक थी और ये आपके वही स्टूडेंट्स बैठे हुए हैं, ठीक है, वही स्टूडेंट्स बैठे हुए हैं। लेकिन अब क्या कर रहे हैं, टीचर को किसी भी स्टूडेंट को ये बुक नहीं देखने देनी है। क्या कर रहा है, तो उसने ये करा कि भाई कोई स्टूडेंट बुक ना देखे, इसीलिए वह खुद ही चल के चला गया एंड वाले स्टूडेंट के पास लास्ट बेंच पे और उसने उसको वो बुक दे दी। इस तरह का हम क्या देख सकते हैं, ये थर्ड केस दे सकते हैं यहाँ पे। जब आप अकेले ही घर में थे तो आपने क्या किया था, बाल्टी उठाई थी, कुएँ से पानी भर के डायरेक्ट भगा भाग के हुए चले गए थे आग बुझाने के लिए। वैसे ही आपने ये बुक भी क्या करा, चलते हुए गए लास्ट बेंच तक और फिर वहां पे पास की। इस तरह के मोड ऑफ हीट ट्रांसफर को क्या बोलेंगे हम लोग, बिल्कुल सही, convection हीट ट्रांसफर। इसके बाद एक और सिनेरियो हो गया। अब मान लेते हैं कि छुट्टी हो गई, ठीक है, अगेन बुक तो थी और छुट्टी हो गई, तो बीच के स्टूडेंट सब भाग गए, बस लास्ट वाला निकलने में देरी हो गई और वो बैठा रहा बुक पाने के लिए। अब बुक तो देनी ही है, क्या करे, टीचर को था आलस, स्टूडेंट को भी था आलस, मतलब कि आलसी किस्म के थे, चलना चाहते नहीं थे। तो क्या कर सकता है टीचर, बिल्कुल सही, बुक को भैया फेंक के भी तो हम लोग डायरेक्ट दे सकते हैं स्टूडेंट को। तो टीचर ने बुक फेंक दी स्टूडेंट के पास और स्टूडेंट ने पकड़ ली बुक। तो यहाँ पे बीच में स्टूडेंट नहीं थे, मतलब हमारा मीडियम एब्सेंट है, वैक्यूम टाइप का। तो ये क्या होगा, एनर्जी का ट्रांसफर। आपकी एनर्जी तो फिर भी ट्रांसफर हुई है, देख सकते हो बुक जो है वो स्टूडेंट के पास पहुंच गई। बुक क्या है हमारी यहाँ पे एग्जाम्पल में, एनर्जी। तो इसका मतलब ये क्या हीट ट्रांसफर प्रोसेस है, बिल्कुल सही, radiation हीट ट्रांसफर प्रोसेस।
एकदम सही। तो ये है आपके कुछ basic modes of heat transfer. Next हम देखेंगे इन डेप्थ के conduction एक्चुअल में या रियलिटी में कैसे हो रहा है। भाई ये तो समझने के लिए कॉन्सेप्ट था कि भाई इस तरह का कुछ होगा तो conduction बोलेंगे, इस तरह की चीज़ होगी तो convection या radiation बोलेंगे, लेकिन रियलिटी में मॉलिक्यूलर लेवल पे कैसे हो रहा है वो हम देखेंगे नेक्स्ट क्लास में। ठीक है, थैंक यू।